दोस्तों, आज की सबसे बड़ी अपडेट भारत और ब्रिटेन की तरफ से निकलकर आ रही है। भारत के tejas fighter jet की एक्सपोर्ट परमिशन को ब्लॉक करना अब कहीं ना कहीं ब्रिटेन को भारी पड़ गया है। दरअसल जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि भारत और Argentina के बीच इस वक्त 16 Tejas mark one fighter jet की प्रीक्योरमेंट को लेकर बातचीत चल रही है और ये डील अपनी फाइनल नेगोशिएशन के काफी करीब है। Argentina के लिए तेजस को इम्पोर्ट करना जितना ज्यादा जरूरी है, उससे कहीं गुना ज्यादा भारत के लिए Argentina को तेजस एक्सपोर्ट करना है, क्योंकि Argentina के लिए ये कोई खरीदे जाने वाला पहला फाइटर जेट तो है नहीं, लेकिन ये भारत के लिए पहला फाइटर जेट का एक्सपोर्टिंग ऑर्डर हो सकता है, जो कि भारत को डिफेंस एक्सपोर्टिंग कंट्रीज की लिस्ट में काफी ऊपर ले जाएगा। हालांकि ये डील आज से कई महीनों पहले ही हो जाती, लेकिन ब्रिटेन ने अपनी तरफ से भारत को तेजस की एक्सपोर्ट परमिशन को ब्लॉक करके Argentina और भारत की ये डील रोक दी थी। असल में भारत अपने tejas fighter jet में कई सारे विदेशी components का यूज करता है, इसलिए ऐसे हथियारों को एक्सपोर्ट करने से पहले भारत को उन सभी देशों से परमिशन लेनी पड़ती है जिनके components भारत ने अपने हथियार में इस्तेमाल किए हो। तेजस में भी सेम इसी तरह से भारत ने ब्रिटेन के कुछ की components का यूज किया हुआ है, लेकिन Argentina और ब्रिटेन के बीच दशकों पुराने फॉकलैंड आइलैंड के विवाद को लेकर ब्रिटेन भारत को Argentina को तेजस एक्सपोर्ट करने की परमिशन नहीं दे रहा था और अब Argentina ने भी भारत से खुले तौर पर यह डिमांड सामने रख दी है कि जब तक भारत ब्रिटेन के components और पार्ट्स को तेजस में से रिमूव नहीं करेगा, तब तक Argentina भी भारत के साथ तेजस की कोई भी डील आगे नहीं बढ़ाएगा। एक तरह से कहा जाए तो भारत को अब Argentina और ब्रिटेन दोनों में से किसी एक को चुनना था और अब खबर निकल कर आ रही है कि भारत ने अपने लिए Argentina को चुन लिया है। सबूत के लिए आपकी स्क्रीन पर भारत शक्ति के एक न्यूज आर्टिकल का स्क्रीनशॉट है, जिसके अकॉर्डिंग भारत ने तेजस मार्क वन में यूज होने वाले ब्रिटेन के दो मेजर की components को निकालकर उनकी जगह अब दूसरे components लगाने का फैसला किया है। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग इनमें से सबसे पहला कंपोनेंट है सीट इजेक्शन सिस्टम, जिसे ब्रिटेन की मार्टिन बेकर एयरक्राफ्ट लिमिटेड नाम की कंपनी ने बनाया है, और दूसरा कंपोनेंट है tejas fighter jet के रडार कोन्स, जिसे ब्रिटेन की कोबहम uk नाम की कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। अब इन दोनों components को रिप्लेस करके उनकी जगह किसी और कंपनी के सीट इजेक्शन और रडार कोन्स तेजस में फिट किए जाएंगे। इससे ब्रिटेन को काफी बड़ा झटका लगेगा, क्योंकि इससे ब्रिटेन को हर साल तेजस से कमाए जाने वाले लाखों बिलियन डॉलर्स का तो नुकसान होगा ही, साथ ही इससे ब्रिटेन की कंपनियों की रेपुटेशन भी अलग से खराब होगी। अब इस पूरे इंसिडेंट के ऊपर हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड के एक सीनियर ऑफिसर ने अपनी तरफ से भी एक स्टेटमेंट दी है। उसमें उन्होंने कहा है कि ब्रिटेन के साथ हमारा कोई पर्सनल इशू नहीं है, लेकिन एट the end सभी को अपने देश के बारे में सोचना होता है। Argentina का ऑर्डर हमारे लिए काफी फायदेमंद हो सकता है, इसलिए ये सब Argentina के कहने पर हो रहा है। ऐसा हो सकता है कि हम तेजस में से ब्रिटेन की कंपनी के सीट इजेक्शन और रडार कोन को रिमूव करके किसी और देश के सीट इजेक्शन और रडार को लगाए, क्योंकि अभी के लिए हमारी सभी असेंबली लाइंस बिजी है और हमारे पास सीट इजेक्शन और रडार कोन को मैन्युफैक्चर करने का टाइम नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास तिरासी तेजस के ऑर्डर पेंडिंग में है और इंडियन एयरफोर्स की तरफ से सौ तेजस के ऑर्डर्स की बातचीत चल रही है। और ऐसे में Argentina ने अगर सोलह तेजस के ऑर्डर्स दिए तो उस टाइम पर डील करना हमारे लिए काफी मुश्किल हो जाएगा। शुरुआत में अभी के लिए हमारी बातचीत अमेरिकन कंपनी के साथ चल रही है और जल्दी अमेरिकन कंपनी की तरफ से रेस्पॉन्स मिलते ही हम Argentina की नीड्स को पूरा कर पाएंगे। इसके साथ ही HAL ने Argentina के सामने एक शर्त रखी है कि जो भी पार्ट्स Argentina tejas में से रिमूव करवाना चाहता है उस कंपोनेंट के अडॉप्शन और वैलिडेशन के लिए Argentina को खुद अमेरिकन कंपनी को पे करना होगा, क्योंकि tejas के ये चेंज Argentina के कहने पर हो रहा है। इसके अलावा HAL का कहना है कि रिप्लेसमेंट तभी होगा जब Argentina का ऑर्डर भारत को कंफर्म हो जाएगा और ऑर्डर देने के बाद Argentina को tejas के लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा वेट भी करना होगा, क्योंकि नए components की प्रोक्योरमेंट के लिए बातचीत करने में टाइम लग सकता है। इसलिए अगर Argentina की सरकार ये सोचे कि हम Argentina के दिसंबर में आने वाले इलेक्शन से पहले Argentina को tejas डिलीवर कर देंगे तो ऐसा नहीं होगा। और अगर Argentina को भारत की ये सभी कंडीशन मंजूर है तो ही भारत Argentina के साथ tejas की डील फाइनल कर पाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अभी के लिए tejas के अंदर इंडिजीनियस रेट 60% है, जो कि आने वाले दो सालों में 65% और अगले पाँच सालों में 75% तक हो जाएगा। इतना ही नहीं, भारत का tejas लाइट वेट कैटेगरी में दुनिया का सबसे बेहतरीन फाइटर जेट है और इसलिए ही Argentina, चाइना, रशिया, स्वीडन और अमेरिका जैसे देशों के फाइटर जेट्स को रिजेक्ट करके tejas को अपने लिए फाइनल कर रहा है। हालांकि Argentina और भारत के बीच अगर ये डील हो जाती है तो इससे Argentina को तो सिर्फ फाइटर जेट मिलेंगे, लेकिन भारत को tejas का पहला ऑर्डर मिलेगा, जिससे दुनिया भर के देशों में tejas को लेकर विश्वास बढ़ेगा और इसके बाद और भी ज्यादा देश tejas को लेकर कॉन्फिडेंट होंगे और भारत को और ज्यादा देशों से tejas के ऑर्डर्स मिलने शुरू हो जाएंगे। अब तो वक्त ही बताएगा कि आखिर ये डील फाइनल होती है या फिर नहीं। वैसे आपको क्या लगता है, क्या Argentina के लिए tejas fighter jet में ये जो चेंजेस करके भारत ब्रिटेन से पंगा ले रहा है, क्या ये सही है या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताना। और जाने से पहले Asv Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।